नमस्कार, मैं SUNITA KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए मुंशी प्रेमचंद जी की लोकप्रिय कहानी भाड़े का टट्टू। मुंशी प्रेमचंद जी की अन्य कहानियाँ आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगी। लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। इसके अलावा इसके साथ ही साथ अन्य कहानियों का लिंक प्लेलिस्ट में है। लिंक आपको मैं, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी। तो शुरू करते हैं कहानी भाड़े का टट्टू, लेखक मुंशी प्रेमचंद। आगरा कॉलेज के मैदान में संध्या समय दो युवक हाथ में हाथ मिलाए टहल रहे थे। एक का नाम था यशवंत और दूसरे का न-, रमेश। यशवंत डील डॉल का ऊंचा और बलिष्ठ था। उसके मुख पर संयम और स्वास्थ्य की कांति झलकती थी। रमेश छोटे कद और इकहरे बदन का तेजहीन और दुर्बल आदमी था। दोनों में किसी विषय पर बहस हो रही थी। यशवंत ने कहा, मैं आत्मा के आगे धन को कुछ समझता नहीं हूँ। रमेश बोला, यह तो बड़ी खुशी की बात है। यशवंत, हाँ देख लेना, तुम ताना मार रहे हो, लेकिन मैं दिखला दूंगा कि धन को कितना तुच्छ समझता हूँ। रमेश, खैर दिखला देना, मैं तो धन को तुच्छ नहीं समझता। धन के लिए पंद्रह वर्षों से किताब चाट रहा हूँ। धन ही के लिए माँ बाप भाई बहन सबसे अलग पड़ा हुआ हूँ और ना जाने अभी कितनी सलामियाँ मुझे देनी पड़ेंगी, कितनी खुशामद करनी पड़ेगी। क्या इसमें आत्मा का पतन ना होगा? मैं तो इतने ऊंचे आदर्श का पालन नहीं कर सकता। यहाँ तो अगर किसी मुकदमे में अच्छी रिश्वत पा जाए तो शायद छोड़ ना सके। क्या तुम छोड़ दोगे? यशवंत, मैं उसकी ओर आंख उठाकर भी ना देखूंगा और मुझे विश्वास है कि तुम जितने नीच बनते हो उतने नहीं हो। रमेश, मैं उसे कहीं नीच हूँ जितना कहता हूँ। यशवंत, मुझे यकीन तो नहीं आता कि स्वार्थ के लिए तुम किसी को नुकसान पहुंचा सकोगे। रमेश, भाई संसार में आदर्श का निर्वाह केवल सन्यासी ही कर सकता है। अरे भाई मैं तो नहीं कर सकता, और मैं तो समझता हूँ कि अगर तुम्हें धक्का देकर तुमसे बाजी जीत सकूं तो मैं तुम्हें तो जरूर गिरा दूंगा, और बुरा न मानो तो कह दूं तुम भी मुझे जरूर गिरा दोगे। स्वार्थ का त्याग करना कठिन है। यशवंत, तो मैं कहूँगा कि तुम भाड़े के टट्टू हो और मैं कहूँगा कि तुम काट के उल्लू हो, रमेश ने कहा। यशवंत और रमेश साथ साथ स्कूल में दाखिल हुए और साथ ही साथ उपाधियां लेकर कॉलेज से निकले। यशवंत कुछ मंदबुद्धि पर बला का मेहनती था। जिस काम को हाथ में लेता उससे चिमट जाता और उसे पूरा करके ही छोड़ता। रमेश तेज था पर आलसी, घंटे भर भी जमकर बैठना उसके लिए मुश्किल था।
एमए तक तो वह आगे रहा और यशवंत पीछे। मेहनत बुद्धि के बल से परास्त होती ही रही, लेकिन सिविल सर्विस में पासा पलट गया। यशवंत सब धंधे छोड़कर किताबों पर पिल पड़ा। घूमना फिरना, सैर सपाटा, सर्कस, थिएटर, यार दोस्त सबसे मुंह मोड़कर अपने एकांत कुटीर में जा बैठा। रमेश दोस्तों के साथ गपशप उड़ाता, क्रिकेट खेलता रहा। कभी-कभी मनोरंजन के तौर पर किताब देख लेता। कदाचित उसे विश्वास था कि अब की मेरी तेजी बाजी ले जाएगी। अक्सर जाकर यशवंत को दिक करता, उसकी किताब बंद कर देता, कहता, क्यों प्राण दे रहे हो? सिविल सर्विस कोई मुक्ति तो नहीं है जिसके लिए दुनिया से नाता तोड़ लिया जाए। यहाँ तक कि यशवंत उसे आते देखता तो किवाड़े बंद कर लेता। आखिर परीक्षा का दिन आ ही पहुंचा। यशवंत ने सब कुछ याद किया था, पर किसी प्रश्न का उत्तर सोचने लगता तो उसे मालूम होता मैंने जितना पढ़ा था सब भूल गया। वह बहुत घबराया हुआ था। रमेश पहले से कुछ सोचने का आदी ना था। सोचता जब पर्चा सामने आएगा उस वक्त देखा जाएगा। वह आत्मविश्वास से फूला फूला फिरता था। परीक्षा का फल निकला तो सुस्त कछुआ तेज खरगोश से बाजी मार ही ले गया था। अब रमेश की आंखें खुली, पर वह हताश न हुआ। योग्य आदमी के लिए यश और धन की कमी नहीं, यह उसका विश्वास था। उसने कानून की परीक्षा की तैयारी शुरू की और यद्यपि उसने बहुत ज़्यादा मेहनत ना की, लेकिन अव्वल दर्जे में पास हुआ। यशवंत ने उसको बधाई का तार भेजा। अब एक जिले का अफसर हो गया था। दस साल गुजर गए। यशवंत दिलो जान से काम करता था और उसके अफसर उससे बहुत प्रसन्न थे, पर अफसर जितने प्रसन्न थे मताहत उतने ही अप्रसन्न। वह खुद जितनी मेहनत करता, मताहतों से भी उतनी ही मेहनत लेना चाहता था। खुद जितना बेलौस था, मताहतों को भी उतना ही बेलौस बनाना चाहता था। ऐसे आदमी बड़े कारगुजार समझे जाते हैं और यशवंत की कारगुजारी का अफसरों पर सिक्का जमता जाता था। पांच वर्षों में ही वह जिले का जज बना दिया गया। पर रमेश इतना भाग्यशाली ना था। वह जिस इजलास में वकालत करने जाता वहीं असफल रहता। हाकिम को नियत समय पर आने में देर हो जाती तो वह खुद भी चल देता और फिर बुलाने से भी ना आता। कहता, अगर हाकिम ही वक्त का पाबंद नहीं है तो मैं क्यों करूं? मुझे क्या गरज पड़ी है कि घंटों उनके इजलास पर खड़ा उनकी राह देखा करूं? और बहस तो इतनी निर्भीकता से करता कि खुशामद के आदि हुक्काम की निगाहों में उसकी निर्भीकता गुस्ताखी मालूम होती। सहनशीलता उसे छू भी नहीं गई थी। हाकिम हो या दूसरे पक्ष का वकील, जो उसके मुंह लगता उसकी खबर लेता। यहाँ तक कि एक बार वह जिला जज से ही लड़ बैठा और फल यह हुआ कि उसकी सनद छीन ली गई, किंतु मुवक्किलों के हृदय में उसका सम्मान ज्यों का त्यों रहा।
तब उसने आगरा कॉलेज में शिक्षक का पद प्राप्त कर लिया, किंतु यहाँ भी दुर्भाग्य ने साथ ना छोड़ा। प्रिंसिपल से पहले ही दिन खटपट हो गई। प्रिंसिपल का सिद्धांत यह था कि विद्यार्थियों को राजनीति से अलग रहना चाहिए। वह अपने कॉलेज के किसी छात्र को किसी राजनीतिक जलसे में शरीक न होने देते। रमेश पहले ही दिन से इस आज्ञा का खुल्लम खुल्ला विरोध करने लगा। उसका कथन था कि अगर किसी को राजनीतिक जलसों में शामिल होना चाहिए तो विद्यार्थी को, यह भी उसकी शिक्षा का एक अंग है। अन्य देशों में छात्रों ने युगांतर उपस्थित कर दिया है तो इस देश में क्यों उनकी जबान बंद की जाती है? और इसका फल यह हुआ कि साल खत्म होने के पहले ही रमेश को इस्तीफा देना पड़ा, किंतु विद्यार्थियों पर उसका दबाव तिल भर भी कम न हुआ। इस भांति कुछ तो अपने स्वभाव और कुछ परिस्थितियों ने रमेश को मार मार कर हाकिम बना ही दिया। पहले मुवक्किलों का पक्ष लेकर अदालत से लड़ा, फिर छात्रों का पक्ष लेकर प्रिंसिपल से रार मोल ले ली और अब प्रजा का पक्ष लेकर सरकार को चुनौती दी। वह स्वभाव से ही निर्भीक, आदर्शवादी, सत्यभक्त तथा आत्म अभिमानी था। ऐसे प्राणी के लिए प्रजा सेवक बनने के सिवा और उपाय ही क्या था। समाचार पत्रों में वर्तमान परिस्थिति पर उसके लेख निकलने लगे। उसकी आलोचनाएं इतनी स्पष्ट, इतनी व्यापक और इतनी मार्मिक होती थी कि शीघ्र ही उसकी कीर्ति फैल गई। लोग मान गए कि इस क्षेत्र में एक नई शक्ति का उदय हुआ है। अधिकारी लोग उसके लेख पढ़कर तिलमिला उठते। उसका निशाना इतना ठीक बैठता था कि उसके बच निकलना असंभव था। अतिशयोक्तियां तो उनके सिरों पर से सनसनाती हुई निकल जाती थी। उनका वे दूर से तमाशा देख सकते थे। अभिज्ञाताओं की वे उपेक्षा कर सकते थे। ये सब शस्त्र उनके पास पहुंचते ही ना थे, रास्ते में ही गिर पड़ते थे। पर रमेश के निशाने सिरों पर बैठते अधिकारियों में हलचल और हाहाकार मचा देते थे। देश की राजनीतिक स्थिति चिंताजनक हो रही थी। यशवंत अपने पुराने मित्र के लेखों को पढ़ पढ़कर कांप उठते। भय होता कहीं वे कानून के पंजे में ना आ जाएं। बार बार उसे संयत रहने की तागीद करते, बार बार मिन्नतें करते कि जरा अपनी कलम को और नरम तो कर दो, जानबूझकर क्यों विषधर कानून के मुंह में उंगली डालते हो। लेकिन रमेश के नेतृत्व का नशा चढ़ा हुआ था। वह इन पत्रों का जवाब तक न देता। पांचवें साल यशवंत बदलकर आगरे का ही जिला जज हो गया। देश की राजनीतिक दशा चिंताजनक हो रही थी। खुफिया पुलिस ने एक तूफान खड़ा कर दिया था। उसकी कपोल कल्पित कथाएं सुन सुनकर हुक्कामों की रूह फना हो रही थी। कहीं अखबारों का मुंह बंद किया जाता था तो कहीं प्रजा के नेताओं का।
खुफिया पुलिस ने अपना उल्लू सीधा करने के लिए हुक्कामों के कुछ इस तरह कान भरे कि उन्हें हर स्वतंत्र विचार रखने वाला आदमी खूनी और कातिल नजर आता था। रमेश यह अंधेर देखकर चुप बैठने वाला मनुष्य ना था। ज्यों ज्यों अधिकारियों की निरंकुशता बढ़ती ही जा रही थी, त्यों त्यों उसका भी जोश बढ़ता था। रोज कहीं ना कहीं व्याख्यान देता और उसके प्राय सभी व्याख्यान विद्रोहात्मक भावों से भरे होते। स्पष्ट और खरी बातें कहना ही विद्रोह है। अगर किसी का राजनीतिक भाषण विद्रोहात्मक नहीं माना गया तो समझ लो समझ लो उसने अपने आंतरिक भावों को गुप्त रखा है। उसके दिल में जो कुछ है उसे जबान पर लाने का साहस उसमें नहीं है। रमेश ने मनोभावों को गुप्त रखना सीखा ही ना था। प्रजा का नेता बनकर जेल और फांसी से डरना क्या, जो आफत आनी है वो तो आवे, वह सब कुछ सहने को तैयार बैठा था। अधिकारियों की आंखों में भी वही सबसे ज्यादा गड़ा हुआ था। एक दिन यशवंत ने रमेश को अपने यहाँ बुला भेजा। रमेश के जी में तो आया कह दे, तुम्हें आते क्या शर्म आती है, आखिर हो तो गुलाम ही। लेकिन फिर कुछ कुछ सोचकर कहला भेजा, कल शाम को आऊँगा। दूसरे दिन वह ठीक छः बजे यशवंत के बंगले पर जा पहुंचा। उसने किसी से इसका जिक्र ना किया। कुछ तो ख्याल था कि लोग कहेंगे मैं अफसरों की खुशामद करता हूँ, और कुछ यह कि शायद इससे यशवंत को कोई हानि पहुंचे। वह यशवंत के बंगले पर पहुंचा तो चिराग जल चुके थे। यशवंत ने आकर उसे गले से लगा लिया। आधी रात तक दोनों मित्रों में खूब बातें होती रहीं। यशवंत ने इतने में नौकरी के जो अनुभव प्राप्त किए थे सब बयान किए। रमेश को यह जानकर आश्चर्य हुआ कि यशवंत के राजनीतिक विचार कितने विषयों में मेरे विचारों से भी ज़्यादा स्वतंत्र हैं। उसका यह ख्याल बिल्कुल गलत निकला कि वह बिल्कुल बदल गया होगा, वफादारी के राग अलापता होगा। रमेश ने कहा, अरे भले आदमी, जब इतने जले हुए हो तो छोड़ क्यों नहीं देते नौकरी? और कुछ ना सही, अपनी आत्मा की रक्षा तो कर सकोगे। यशवंत, मेरी चिंता तो तुम पीछे करना, इस समय अपनी चिंता करो। मैंने तुम्हें सावधान करने को बुलाया है। इस वक्त सरकार की नज़र में तुम बेतरह खटक रहे हो, मुझे भय है कि तुम कहीं पकड़े ना जाओ। रमेश, अरे मैं तो इसके लिए तैयार ही बैठा हूँ, आखिर आग में कूदने से क्या लाभ होगा? यशवंत ने कहा। रमेश, हानि लाभ देखना मेरा काम नहीं है, मेरा काम तो अपने कर्तव्य का पालन करना है। यशवंत, हटी तो तुम सदा के हो, मगर मौका नाजुक है, संभले रहना अच्छा है। अगर मैं देखता कि जनता में वास्तविक जागृति है तो तुमसे पहले मैदान में आता, पर जब देखता हूँ कि अपने ही मरे स्वर्ग देखना है तो आगे कदम रखने की हिम्मत नहीं पड़ती। दोनों दोस्तों ने देर तक बातें की। कॉलेज के दिन याद आए। सहपाठियों के लिए कॉलेज की पुरानी स्मृतियां मनोरंजन और हास्य का अविरल स्रोत हुआ करती हैं। अध्यापकों पर आलोचनाएं हुई, कौन कौन साथी क्या क्या कर रहा है इसकी भी चर्चा हुई। बिल्कुल यह मालूम होता था कि दोनों अब भी कॉलेज के छात्र हैं, गंभीरता का नाम भी नहीं। रात ज़्यादा हो गई थी। भोजन करते करते एक बज गया।
यशवंत ने कहा, अब कहाँ जाओगे? यहीं सोए रहो और बातें होंगी, तुम तो कभी आते ही नहीं। रमेश तो रमते जोगी थे, खाना खाकर बात करते करते सो गए और नींद खुली तो नौ बज गए थे। यशवंत सामने खड़ा मुस्कुरा रहा था। इसी रात को आगरे में भी एक भयंकर डाका पड़ गया। रमेश दस बजे घर पहुंचे तो देखा पुलिस ने उनका मकान घेर रखा है। इन्हें देखते ही एक अफसर ने वारंट दिखाया। तुरंत घर की तलाशी होने लगी। मालूम नहीं क्यों कर रमेश की मेज की दराज में एक पिस्तौल निकल आई। फिर क्या था, हाथों में हथकड़ी पड़ गई। अब किसे उनके डाके में शरीक होने से इनकार हो सकता था। और भी कितने ही आदमियों पर आफत आई। सभी प्रमुख नेता चुन लिए गए। मुकदमा चलने लगा। औरों की बात को ईश्वर जाने, पर रमेश निरपराध था। इसका उसके पास ऐसा प्रबल प्रमाण था जिसकी सत्यता से किसी को इनकार ना हो सकता था। पर क्या वह इस प्रमाण का उपयोग कर सकता था? रमेश ने सोचा, यशवंत स्वयं मेरे वकील द्वारा सफाई के गवाहों में अपना नाम लिखाने का प्रस्ताव करेगा। मुझे निर्दोष जानते हुए वह कभी मुझे जेल न जाने देगा। वह इतना हृदय शून्य नहीं है। लेकिन दिन गुजरते जाते थे और यशवंत की ओर से इस प्रकार का कोई प्रस्ताव न होता था। रमेश खुद संकोचवश उसका नाम लिखाते हुए डरते थे। ना जाने इससे क्या बाधा हो। अपनी रक्षा के लिए वह उसे संकट में न डालना चाहते थे। यशवंत हृदय शून्य तो ना थे, किंतु भाव शून्य भी ना थे, लेकिन कर्म शून्य अवश्य थे। उन्हें अपने परम मित्र को निर्दोष मारे जाते देखकर दुख होता, कभी-कभी रो पड़ते, पर इतना साहस न होता कि सफाई देकर उसे छुड़ा लें। ना जाने अफसरों का क्या ख्याल हो, कहीं यह न समझने लगी कि मैं भी षड्यंत्रकारियों से सहानुभूति रखता हूँ, मेरा भी उनके साथ कुछ संपर्क है। यह मेरे हिंदुस्तानी होने का दंड है, जानकर जहर निगलना पड़ रहा है। पुलिस ने अफसरों पर इतना आतंक जमा दिया कि चाहे मेरी शहादत से रमेश छूट भी जाए, खुल्लम खुल्ला मुझ पर अविश्वास ना किया जाए, पर दिलों में यह संदेह क्यों कर दूर होगा कि मैंने केवल मैंने केवल एक स्वदेश बंधु को छुड़ाने के लिए झूठी गवाही दी, और बंधु भी कौन जिस पर राजविद्रोह का अभियोग है। इसी सोच विचार में एक महीना गुजर गया। उधर मजिस्ट्रेट ने यह मुकदमा यशवंत ही के इजलास में भेज दिया। डाके में कई खून हो गए थे और मजिस्ट्रेट को उतनी ही कड़ी सजाएं देने का अधिकार न था जितनी उसके विचार में दी जानी चाहिए थी। यशवंत अब बड़े संकट में पड़ा। उसने छुट्टी लेनी चाहिए, लेकिन मंजूर न हुई। सिविल सर्जन अंग्रेज था, इस वजह से उसकी सनद लेने की हिम्मत ना पड़ी। बला सिर पर आ पड़ी थी और उससे बचने का उपाय न सूझता।
और भाग्य की कुटिल क्रीड़ा, साथ खेले और साथ पड़े हुए दो मित्र एक दूसरे के सम्मुख खड़े थे। केवल एक कटघरे का अंतर था, पर एक की जान दूसरे की मुट्ठी में थी। दोनों की आंखें कभी चार न होती, दोनों सिर नीचा किए रहते। यदि यशवंत न्याय के पद पर था और रमेश मुजरिम, लेकिन यथार्थ में दशा इसके प्रतिकूल थी। यशवंत की आत्मा लज्जा, ग्लानि और मानसिक पीड़ा से तड़पती थी और रमेश का मुंह निर्दोषता के प्रकाश से चमकता रहता। दोनों मित्रों में कितना अंतर था, एक उदार था, दूसरा कितना स्वार्थी। रमेश चाहता तो भरी अदालत में उस रात की बात कह देता, लेकिन यशवंत जानता था रमेश फांसी से बचने के लिए भी उस प्रमाण का आश्रय नहीं लेगा जिसे मैं गुप्त रखना चाहता हूँ। जब तक मुकदमे की पेशियां होती रहीं तब तक यशवंत को असह्य मर्म वेदना होती रही। उसकी आत्मा और स्वार्थ में नित्य संग्राम होता रहता, पर फैसले के दिन उसकी वही दशा हो रही थी जो किसी खून के अपराधी की हो। इजलास पर जाने की हिम्मत न पड़ती। वह तीन बजे कचहरी पहुंचा। मुजरिम अपना भाग्य निर्णय सुनने को तैयार खड़े थे। रमेश भी आज रोज से ज्यादा उदास था। उसके जीवन संग्राम में वह अवसर आ ही गया था जब उसका सिर तलवार की धार के नीचे होगा। अब तक भय सूक्ष्म रूप में था, आज उसने स्थूल रूप धारण कर लिया। यशवंत ने दृढ़ स्वर में फैसला सुनाया। जब उसके मुख से ये शब्द निकले कि रमेश चंद्र को सात वर्ष का कठिन कारावास, तो उसका गला रूंध गया। उसने तजवीज मेज पर रख दी। कुर्सी पर बैठकर पसीना पहुंचने के बहाने आंखों में उमड़े हुए आंसुओं को पहुंचा और इसके आगे की तजवीज उससे ना पड़ी गई। रमेश जेल से निकलकर पक्का क्रांतिवादी बन गया। जेल की अंधेरी कोठरी में दिन भर के कठिन परिश्रम के बाद वह दोनों के उपकार और सुधार के मंसूबे बांधा करता। सोचता, मनुष्य क्यों पाप करता है? इसलिए ना कि संसार में इतनी विषमता है। कोई तो विशाल भवनों में रहता है और किसी के पेड़ की छां भी मैसर नहीं। कोई रेशम और रत्नों से मढ़ा हुआ है और किसी को फटा वस्त्र भी नहीं। ऐसे न्याय विहीन संसार में यदि चोरी, हत्या और अधर्म है तो यह किसका दोष है? वह एक ऐसी समिति खोलने का स्वप्न देखा करता जिसका काम संसार से इस विषमता को मिटा देना हो। संसार सबके लिए है और उसमें सबको सुख भोगने का समान अधिकार है। न डाका डाका है न चोरी। चोरी धनी अगर अपना धन खुशी से नहीं बांट देता तो उसकी इच्छा के विरुद्ध बांट लेने में पाप क्या है?
धनी उसे पाप कहता है तो कहे, उसका बनाया हुआ कानून दंड देना चाहता है तो दे। हमारी अदालत भी अलग होगी। उसके सामने वे सभी मनुष्य अपराधी होंगे जिनके पास ज़रूरत से ज़्यादा सुख भोग की सामग्रियां हैं। हम भी उन्हें दंड हमारी अदालत भी अलग होगी। उसके सामने वे सभी मनुष्य अपराधी होंगे जिनके पास ज़रूरत से ज़्यादा सुख भोग की सामग्रियां हैं। हम भी उन्हें दंड देंगे। हम भी उनसे कड़ी मेहनत लेंगे। जेल से निकलते ही उसने इस सामाजिक क्रांति की घोषणा कर दी। गुप्त सभाएं बनने लगी, शस्त्र जमा किए जाने लगे और थोड़े ही दिनों में डाकों का बाजार गर्म हो गया। पुलिस ने उसका पता लगाना शुरू किया। उधर क्रांतिकारियों ने पुलिस पर भी हाथ साफ करना शुरू किया। उनकी शक्ति दिन पर दिन बढ़ने लगी और काम इतनी चतुराई से होता कि किसी को अपराधी का कुछ सुराग न मिलता। रमेश कहीं गरीबों के लिए दवाखाने खोलता तो कहीं बैंक। डाके के रुपए से उसने इलाके खरीदना शुरू किया। जहां कोई इलाका नीलाम होता वह उसे खरीद लेता। थोड़े ही दिनों में उसके अधीन एक बड़ी जायदाद हो गई। इसका नफ़ा गरीबों के उपकार में खर्च होता और तुर्रा यह कि सभी जानते थे यह रमेश की करामात है, पर किसी को मुंह खोलने की हिम्मत न होती। सभ्य समाज की दृष्टि में रमेश से ज़्यादा घृणित और कोई प्राणी संसार में न था। लोग उसका नाम सुनकर कानों पर हाथ रख लेते। शायद उसे प्यासा मरता देखकर कोई एक बूंद पानी भी उसके मुंह में न डालता, लेकिन किसी की मजाल ना थी कि उस पर आक्षेप कर सके। इस तरह कई साल गुजर गए। सरकार ने डाकुओं का पता लगाने के लिए बड़े बड़े इनाम रखे। यूरोप से गुप्त पुलिस के सिद्धहस्त आदमियों को बुलाकर इस काम पर नियुक्त किया, लेकिन गजब के डकैत थे जिनकी हिकमत के आगे किसी की कुछ न चलती। पर रमेश खुद अपने सिद्धांतों का पालन न कर सका। ज्यों-ज्यों दिन गुजरते उसे अनुभव होता कि मेरे अनुयायियों में असंतोष बढ़ता जाता है। उनमें भी जो ज़्यादा चतुर और साहसी थे वे दूसरों पर रौब जमाते और लूट के माल में बराबर हिस्सा ना देते। यहाँ तक कि रमेश से कुछ लोग जलने लगे। वह राजसी ठाठ से रहता। लोग कहते कि उसे हमारी कमाई को यूं उड़ाने का क्या अधिकार है। और नतीजा नतीजा यह हुआ कि आपस में फूट पड़ गई। रात का वक्त था, काली घटा छाई हुई थी। एक युवक ने, आप बार बार मुझी को क्यों चिनते हैं? हिस्सा लेने वाले तो सभी हैं, मैं ही क्यों बार बार अपनी जान जोखिम में डालूं? रमेश ने दृढ़ता से कहा, इसका निश्चय करना मेरा काम है कि कौन कहाँ भेजा जाए। तुम्हारा काम केवल मेरी आज्ञा का पालन करना है। युवक, अगर मुझसे काम ज़्यादा लिया जाता है तो हिस्सा क्यों नहीं ज़्यादा दिया जाता? रमेश ने उसकी त्योरियां देखी और चुपके से पिस्तौल हाथ में लेकर बोले, इसका फैसला वहां से लौटने के बाद होगा।
लेकिन मैं इसका फैसला जाने से पहले करना चाहता हूँ, युवक ने कहा। रमेश ने इसका जवाब ना दिया। वह पिस्तौल से उसका काम तमाम कर देना ही चाहते थे कि युवक खिड़की से नीचे कूद पड़ा और भागा। कूदने फांदने में उसका जोड़ ना था। चलते रेलगाड़ी से फांद पड़ना उसके बाएं हाथ का खेल था। वह वहां से सीधा गुप्त पुलिस के प्रधान के पास पहुंचा। इधर यशवंत ने भी पेंशन लेकर वकालत शुरू की थी। न्याय विभाग के सभी लोगों से उनकी मित्रता थी। उनकी वकालत बहुत जल्द चमक उठी। यशवंत के पास लाखों रुपए थे। उन्हें पेंशन भी बहुत मिलती। वह चाहते तो घर बैठे आनंद से अपनी उम्र के बाकी दिन काट देते। देश और जाति की कुछ सेवा करना भी उनके लिए मुश्किल न था। ऐसे ही पुरुषों से निस्वार्थ सेवा की आशा की जा सकती है। और यशवंत ने अपनी सारी उम्र रुपए कमाने में गुजारी थी और वह अब कोई ऐसा काम न कर सकते थे जिसका फल रुपयों की सूरत में ना मिले। यूं तो सारा सभ्य समाज रमेश से घृणा करता था, लेकिन यशवंत सबसे बड़ा हुआ था। कहता, अगर कभी रमेश पर मुकदमा चलेगा तो मैं बिना फीस लिए सरकार की तरफ से पैरवी करूंगा। खुल्लम खुल्ला रमेश पर छींटे उड़ाया करता, यह आदमी नहीं शैतान है, राक्षस है। ऐसे आदमी का तो मुंह देखना नहीं चाहिए। उफ, इसके हाथों कितने भले घरों का सर्वनाश हो गया, कितने भले आदमियों के प्राण गए, कितनी स्त्रियां विधवा हो गई, कितने बालक अनाथ हो गए। आदमी नहीं पिशाच है। मेरा बस चले तो इसे गोली मार दूं, जीता चिनवा दूं। सारे शहर में शोर मचा हुआ था कि रमेश बाबू पकड़े गए। बात सच्ची थी। रमेश चुपचाप पकड़ा गया था। उसी युवक ने जो रमेश के सामने कूदकर भागा था, पुलिस के प्रधान से सारा कच्चा चिट्ठा बयान कर दिया था। अपहरण और हत्या का कैसा रोमांचकारी, कैसा पैशाचिक, कैसा पापपूर्ण वृत्तांत था। भद्र समुदाय बगले बजाता, सेठों के घरों में घी के चिराग जलते थे। उनके सिर पर एक नंगी तलवार जो लटकती रहती थी, आज वह हट गई। अब वे मीठी नींद सो सकते थे। अखबारों में रमेश के हथकंडे छपने लगे। वे बातें जो अब तक मारे भय के किसी के जबान पर ना आती थी, अब अखबारों में निकलने लगी। उन्हें पढ़कर पता चलता कि रमेश ने कितना अंधेर मचा रखा था, कितने ही राजे और रईस उसे महावर टैक्स दिया करते थे। उसका पुर्जा पहुंचता, फला तारीख को इतने रुपए भेज दो कि किसकी मजाल कि उसका हुक्म टाल सके। वह जनता के लिए, हित के लिए जो काम करता, उसके लिए भी अमीरों से चंदे लिए जाते। रकम लिखना रमेश का काम था। अमीर को बिना कान पूछ हिलाए वह रकम दे देनी पड़ती थी। लेकिन भद्र समुदाय जितना ही प्रसन्न था, जनता उतनी ही दुखी। अब कौन पुलिस वालों के अत्याचार से उनकी रक्षा करेगा? कौन सेठों के जुल्म से उन्हें बचाएगा? कौन उनके लड़कों के लिए कला कौशल के मदरसे खोलेगा? वे अब किसके बल पर कूदेंगे? वे अब अनाथ थे, वही उनका अवलंब था। अब वे किसके, किसका मुंह ताकेंगे, किसको अपनी फरियाद सुनाएंगे? पुलिस शहादतें जमा कर रही थी। सरकारी वकील जोरों से मुकदमा चलाने की तैयारियां कर रहा था, लेकिन रमेश की तरफ से कोई वकील ना खड़ा होता था।
जिले भर में एक ही आदमी था जो उसे कानून के पंजे से छुड़ा सकता था, वह था यशवंत। लेकिन यशवंत जिसके नाम से कानों पर उंगली रखता था, क्या उसी की वकालत कर, करने को खड़ा होगा? असंभव था। रात के नौ बजे थे। यशवंत के कमरे में एक स्त्री ने प्रवेश किया। यशवंत अखबार पढ़ रहा था। बोला, क्या चाहती हो? स्त्री, अपने पति के लिए एक वकील। यशवंत, तुम्हारा पति कौन है? स्त्री, वह जो आपके साथ पढ़ता था और जिस पर डाके का झूठा अभियोग चलाया जाने वाला है। ओह, तो तुम रमेश की स्त्री हो? जी हाँ। मैं उनकी वकालत नहीं कर सकता। स्त्री ने कहा, आपको अख्तियार, आप अपने जिले के आदमी हैं और मेरे पति के मित्र रह चुके हैं, इसलिए सोचा था क्यों बाहर वालों को बुलाऊं, मगर अब इलाहाबाद या कलकत्ते से ही किसी को बुलाऊंगी। आप मेहनताना दे सकोगी? स्त्री ने अभिमान के साथ कहा। बड़े से बड़े वकील का मेहनताना क्या होता है? यशवंत ने कहा, तीन हजार रुपये रोज। बस आप इस मुकदमे को ले लें, मैं आपको रोज तीन हजार रुपये दूंगी। यशवंत, तीन हजार रुपये रोज? जी हाँ, और यदि आपने उन्हें छुड़ा लिया तो पचास हजार रुपये आपको इनाम के तौर पर और दूंगी। सुनते ही यशवंत के मुंह में पानी भर आया। अगर मुकदमा दो महीने भी चला तो कम से कम एक लाख रुपए सीधे हो जाएंगे। पुरस्कार ऊपर से पूरे दो लाख की गोटी है। इतना धन तो जिंदगी भर में भी जमा ना कर पाए थे, मगर दुनिया क्या कहेगी। अपनी आत्मा भी तो गवाही नहीं देती। ऐसे आदमी को कानून के पंजे से बचाना असंख्य प्राणियों की हत्या करना है। लेकिन गोटी तो दो लाख की है। कुछ रमेश के फंस जाने से इस जत्थे का अंत हुआ नहीं जाता। उसके चेले चापड़ तो रहेंगे ही, शायद वे अब और भी उपद्रव मचाएं। फिर मैं दो लाख की गोटी क्यों जाने दूं? लेकिन मुझे कहीं मुंह दिखाने की जगह न रहेगी। ना सही, जिसका जो चीज चाहे कहे, चाहे नाराज हो या खुश, ये दो लाख तो नहीं छोड़े जाते। और कुछ मैं किसी का गला तो नहीं दबा रहा, चोरी तो नहीं करता, अपराधियों की रक्षा करना तो मेरा ही काम है। सहसा स्त्री ने पूछा, आप जवाब देते हैं? जी मैं कल जवाब दूंगा, जरा सोच लूं। स्त्री, नहीं मुझे इतनी फुर्सत नहीं है। अगर आपको कुछ उलझन हो तो साफ साफ कह दीजिए, मैं और प्रबंध करूं। यशवंत को और विचार करने का अवसर ना मिला। जल्दी का फैसला स्वार्थ ही की ओर झुकता है, यहाँ हानि की संभावना नहीं रहती। क्या आप कुछ रुपए पेशगी दे सकती हैं? यशवंत ने कहा। रुपयों की मुझसे बार बार चर्चा ना कीजिए, उनकी जान के सामने रुपयों की हस्ती ही क्या है। आप जितनी रकम चाहे मुझसे ले लें, आप चाहे उन्हें छुड़ा ना सके, लेकिन सरकार के दांत खट्टे जरूर। यशवंत, खैर मैं ही वकील हो जाऊंगा, कुछ पुरानी दोस्ती का भी तो निर्वाह करना है।
पुलिस ने एड़ी चोटी का जोर लगाया, सैकड़ों शहादतें पेश की। मुखबिर ने तो पूरी गाथा ही सुना दी, लेकिन यशवंत ने कुछ ऐसी दलीलें की, शहादतों को कुछ इस तरह झूठा सिद्ध किया और मुखबिर की कुछ ऐसी खबर ली कि रमेश बेदाग छूट गए, उन पर कोई अपराध ही सिद्ध ना हो सका। यशवंत जैसे संयत और विचारशील वकील का उनके पक्ष में खड़े हो जाना ही इसका प्रमाण था कि सरकार ने गलती की। संध्या का समय था। रमेश के द्वार पर शामियाना तना हुआ था। गरीबों को भोजन कराया जा रहा था। मित्रों की दावत हो रही थी। यह रमेश के छूटने का उत्सव था। यशवंत के चारों ओर से धन्यवाद मिल रहा था। रमेश को बधाइयाँ दी जा रही थी। यशवंत बार बार रमेश से बोलना चाहता था, लेकिन रमेश उनकी ओर से मुंह फेर लेते। अब तक उन दोनों में एक भी बात ना हुई थी। आखिर यशवंत ने एक बार झुंझलाकर कहा, तुम तो मुझसे इस तरह बैठे हुए हो मानो मैंने तुम्हारे साथ कोई बुराई की हो। रमेश, और आप क्या समझते हैं कि मेरे साथ भलाई की है आपने? पहले आपने मेरे इस लोक का सर्वनाश किया था, अब की परलोक का किया। पहले न्याय किया होता तो मेरी जिंदगी सुधर जाती और अब जेल जाने देते तो आकबत बन जाती। यशवंत, यह ना कहोगे कि इस मामले में मैंने कितने साहस से काम लिया है? रमेश, आपने साहस से काम नहीं लिया, आपने स्वार्थ से काम लिया है। आप अपने स्वार्थ के भक्त हैं। मैं तो आपको भाड़े का टट्टू समझता हूँ। मैंने जीवन का बहुत दुरुपयोग किया, लेकिन उसे आपके जीवन से बदलने को किसी दशा में तैयार नहीं हूँ। आप मुझसे धन्यवाद की आशा कतई ना रखें।